एडिशनल डिस्टिक्स और सेशन जज नीला मरुडा ने कत्ल करने के मामले में और भी को दोशी करार देते हुए आजीवन कारवास साथ साल कैद और पचास हजार जिर्मानी की सज़ा सुनाई है जुर्मान अना देने पर दोशी को तीन महीने और सचा काटनी होगी इस केच दोशी ने डबल माटर कीता और वो एक मदर और और दूसरा बच्चा बारा साथ था इंट्रेस्टिंग अले आप ये दोशी दे फाइल तब की जो हमाचल परदीश ने फिलीस ने किती अपना एक तीसरे तीसरा मर्डर जिड़ा के इस लेडी दा दूसरा बड़ा बच्चा जी चौदान साल उमर उदा मर्डर इने हमाचल जिकीता विला वोदा मडर करन्तो बाद येस माँ नो के इस बच्चे नो जेदी मर बारा साला इत्ते गड़्शं कर लाया एक फैक्टरी वोस फैक्टरी जे दासे ने ने नो रच्चा जीड़ी फैक्टरी जी माला का उदे को इने कमरा लाएके बंद फैक्टरी जी उत्तिर रहना चुर कर देता उने नहीं देख्या उत्ते रेंजिया नो कतल तो इन्हें कतल करके उनूं फोन किता भी आगे चाबी लेलो मैं कुछ कमरा रेंजी कर लिया रेंट वे से पर जदो नेक्स्टे वो लेडी आई उन देख्या भी उत्ते लगा थी स्वाइब गरा करना एविडेस वो लेखनी है कि गडशंकर पुलीस ने गोपाल सीर्ट फैक्टरी की मालकीन रिनु चोधरी के बयानों पर 27 सितंबर साल 2017 को मामला दर्च किया था जिसमें बताया गया था कि उनके फैक्टरी में एक महिला और एक बच्ची की दरदनाक मौध हुई है पुलीस ने जाँच के बाद पिडिता के बयान पर संदिप कुमार के खिलाफ हत्य का मामला दर्च किया था वहीं पुलीस ने आरोपी को कापुकर मामले की जाँच शुरू कर दी है